Good afternoon students, welcome to the online class. How are you? तो आज हम करने वाले हैं chapter thirteen geometry line angles circles triangles. ठीक है, ज्योमेट्री की कौन कौन सी लाइंस होती हैं, अलग अलग लाइंस के क्या क्या नाम होते हैं, कितने टाइप्स के एंगल्स होते हैं, सर्कल्स कैसे बनता है, ठीक है, types of circles, types of triangles, ठीक है, ये सब इस लेसन में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पॉइंट से। पॉइंट क्या होता है? ठीक है, पॉइंट क्या होता है, कोई भी एक डॉट मान लीजिए आप, ठीक है, ये एक पॉइंट है, इसकी ना कोई लेंथ होती है ना कोई ब्रेथ होती है, बस एक पोजीशन होती है बस ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A point is named by a capital letter. जब भी पॉइंट का हम नेम देंगे तो हमेशा कैपिटल लेटर में नेम देते हैं, और नेम कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए पॉइंट का नाम है पी, ठीक है, कुछ भी नाम दे सकते हैं आप। इसके बाद आती है स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन क्या होती है? एक ऐसी लाइन जिसका कोई एंड नहीं है, जो कभी ख़त्म नहीं होती, ठीक है, लाइन कभी ख़त्म नहीं होती। किसी भी दो पॉइंट से, मान लीजिए एक पॉइंट ये रहा, एक पॉइंट ये रहा, दो पॉइंट से होती हुई सिर्फ एक ही लाइन बनाई जा सकती है, ठीक है। इन दो पॉइंट से होते हुए आप कोई दूसरी लाइन नहीं बना सकते, लेकिन एक पॉइंट से आप बहुत सारी लाइन बना सकते हैं, बहुत सारी लाइन बना सकते हैं एक पॉइंट से, लेकिन दो पॉइंट से होते हुए आप एक से ज़्यादा लाइन नहीं ड्रॉ कर सकते। लाइन का कोई एंड पॉइंट नहीं होता, ठीक है, लाइन कभी ख़त्म नहीं होती। और इसका नेम कैसे दिया जाता है? टू पॉइंट से, ठीक है। मान लीजिए ए हो गया A P, okay. Line segment, line segment क्या होता है? फिक्स्ड एंड होते हैं, ऐसी लाइन जिसके एंड फिक्स हो, ऐसी लाइन जिसके एंड पॉइंट फिक्स हो। जैसे कि देखिए ये तो हो गई लाइन, ठीक है, अब ये हो गई लाइन सेगमेंट, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक है बस। देखो इस पे एरो नहीं लगे हुए, मतलब ये फिक्स लाइन है। इसका नाम दे देते हैं हम ये भी, नाम इसका भी दिया जा सकता है ये भी।
लेकिन डिफरेंस क्या है इन दोनों में? ऊपर वाली लाइन है और नीचे वाली लाइन सेगमेंट है। ठीक है, जो ऊपर वाली है ये आगे तक भी जा सकती है, लेकिन नीचे वाली सिर्फ यहीं तक ही रहेगी। क्लियर? ये हो गई लाइन सेगमेंट। उसके बाद देखिए रे। ठीक है, रे एक ऐसी लाइन होती है जिसका एक हिस्सा फिक्स होता है, एक पॉइंट फिक्स होता है और दूसरी तरफ वो कितनी भी आगे तक जा सकती है। ठीक है, या उल्टा भी हो सकता है। क्लियर? देख सकते हैं यहाँ पे फिगर में भी रे एक्स वाई। अब देखिए प्लेन क्या होता है। A plane is a smooth flat surface that extend endlessly in all the direction. Plane क्या होता है कि ऐसी सतह होती है जो कि किसी भी हर डायरेक्शन में एंडलेस है, किसी डायरेक्शन में जा सकती है, जिसकी कोई बाउंड्री नहीं है, वो एक प्लेन है। ठीक है। इंटरसेक्टिंग लाइंस, ठीक है, इंटरसेक्टिंग लाइन मतलब ऐसी लाइनें जो इंटरसेक्ट करती हो, मतलब एक दूसरे को मिलती हो। जैसे कि एक लाइन ये ड्रॉ करी मैंने, एक लाइन ये ड्रॉ करी, दोनों लाइन मिल रही है कहाँ पर, यहाँ पर, तो इसको कहेंगे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। जहाँ पे मिली उसको कहेंगे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। ठीक है, ये हो गई इंटरसेक्टिंग लाइंस। कैसे भी इंटरसेक्ट कर सकती हैं, ऐसे भी कर सकती हैं। ठीक है, जहाँ पे इंटरसेक्ट करती हैं वो होती है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, पैरेलल लाइंस। पैरेलल लाइंस क्या होती हैं? ऐसी लाइंस जो कभी मीट नहीं करती, जो कभी आपस में कभी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। ठीक है, जैसे कि रेल की पटरियां होती हैं तो कभी आपस में मिलती नहीं है, तो ये पैरेलल लाइंस भी इस तरह से होती है। ठीक है, ये आपस में कभी इंटरसेक्ट नहीं करती, ऐसी लाइंस को हम पैरेलल लाइंस कहते हैं, जो लाइंस कभी आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। Angles. An angle is made by two rays that start at the same point. ठीक है, अब देखिए एंगल क्या होता है। एंगल होता है जब टू रेज, रे हमने पढ़ा जिसका एक पॉइंट फिक्स होता है, एक पॉइंट फिक्स नहीं होता। जब दो रेज एक ही पॉइंट से स्टार्ट हों तो उसे एंगल कहते हैं, तो उनके बीच में एंगल बनता है, ये एंगल है। ठीक है, और जहाँ पे ये जुड़ती हैं उसे कहते हैं वर्टेक्स। ये पॉइंट है वर्टेक्स, इसको नाम दे दिया मैंने ए, बी और ये सी हो गया। तो एंगल कौन सा बना ये? एंगल सी ए बी, या कह सकते हैं एंगल बी ए सी। ठीक है, ये हो गया वर्टेक्स, ये हो गया इसका एक आर्म। ठीक है, ये आर्म है ए बी, एक आर्म है इसका ए सी, आर्म मतलब हाथ होता है, आप हाथ मान लीजिए इसको, तो ये हो गए arm A C, arm A B. ठीक है, खाने वाला आर्म नहीं, हाथ वाला arm, A R M. The wider the opening between the two arm the greater is the angle. अब देखिए इन दोनों के बीच में जितनी ज़्यादा दूरियां होंगी उतना बड़ा एंगल होगा। अभी देखिए दूरी इतनी है, अब मैं इसकी दूरी अगर बढ़ा दूं, देखो ये बढ़ गई दूरी तो एंगल भी बढ़ गया। ठीक है, और बढ़ा देते हैं, ये देखिए और बड़ा एंगल हो गया। छोटा कर देते हैं, छोटा हो गया। क्लियर। अब देखिए एंगल को लिखते कैसे हैं, हम इसको लिखेंगे एंगल सी ए बी या फिर एंगल बी ए सी। जहां पर जुड़ते हैं वो हमेशा पॉइंट बीच में रहता है और बाकी दो होते हैं रे वाले पॉइंट्स। ओके, अब देखिए एंगल को मेजर कैसे करते हैं, इसे नापते कैसे हैं। A unit of measuring the size of angle is a degree. ठीक है, इसको डिग्री में नापते हैं, जैसे कि जब लिक्विड को हम किस में नापते हैं, लीटर में नापते हैं, ऐसी एंगल्स को हम डिग्री में नापते हैं। ठीक है, इसका सिंबल क्या होता है, छोटा सा सर्कल ऐसे। Clear. If the angle measure 30 degrees we write images, imagine two rays to OA and OB starting at O. When they lie over each other, the angle between them equal to 0.
और देखिए एंगल कैसे मेजर करते हैं, ठीक है। इसको हमने मान लिया ज़ीरो डिग्री। एक देखो यहाँ से इस तरह से हमने एंगल बना दिया, एक एंगल ये बना दिया, ठीक है। बीच या नीचे वाला एंगल हमने मान लिया ज़ीरो डिग्री पे है ये। अब देखिए जितना ज़्यादा खुलता जाएगा ये उतना ज़्यादा एंगल बढ़ता जाएगा। ये हो गया टेन डिग्री इतना, ट्वेंटी डिग्री, थर्टी डिग्री, ठीक है, ऐसे करते करते फिफ्टी डिग्री हो गया, ये नाइन्टी डिग्री हो गया, ठीक है। जब एंगल बिल्कुल इस तरह से बन जाता है एल की तरह, तो इन दोनों के बीच में नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है, ठीक है। उसके बाद हो गया थ्री, इसके बाद देखो अगला एंगल, ये हो गया वन एटी डिग्री एंगल, ठीक है। अब बताते हैं आपको थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल, ठीक है। जब पूरा घूमते हुए दोबारा से यहीं पर आ जाएगा इसके ऊपर ही, ठीक है, थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल, इसको ज़ीरो डिग्री एंगल भी कहा जा सकता है, ठीक है। चलिए नेम्स ऑफ एंगल देखते हैं अब। A complete angle equal to 360 degree. जब कोई एंगल 360 डिग्री बनाता है तो उसको हम कंप्लीट एंगल कहते हैं, ठीक है। स्ट्रेट एंगल जब 180 डिग्री होता है दोनों एंगल के बीच में, स्ट्रेट एंगल कहलाता है। जैसे कि देखिए वॉच क्लॉक में ये स्ट्रेट एंगल बना हुआ है, और ये वाला देखिए 360 डिग्री एंगल बना हुआ है पूरा, क्योंकि सुई यहाँ से जाके यहाँ पे वापस आ गई है। 90 डिग्री इस तरह की शेप होती है, एल वाली। एक्यूट एंगल होता है ऐसे एंगल जो ज़ीरो डिग्री से ज़्यादा होते हैं और 90 से कम होते हैं, वो सभी एक्यूट एंगल कहलाते हैं। जैसे कि ये एंगल हो गया, ये एंगल हो गया, ये एंगल हो गए, ये सभी एक्यूट एंगल कहलाते हैं। ऑब्ट्यूस एंगल ऐसे एंगल जो 90 डिग्री से ज़्यादा होते हैं और 180 से कम होते हैं, ऐसे वाले। 90 डिग्री देखो यहाँ पे होगा 90 डिग्री और 180 डिग्री यहाँ पे होगा ऐसे। तो इस दोनों के बीच में जितने भी एंगल लाई करेंगे वो सभी ऑब्ट्यूस एंगल कहलाएँगे।
ठीक है, अब देखिए एंगल बनाते कैसे हैं हम, हम प्रोटेक्टर की यूज मदद से, प्रोटेक्टर की यूज से एंगल्स बना सकते हैं। इस पे देखिए मेजर होता है जीरो से लेकर वन एटी डिग्री तक। ठीक है, हमने एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं पहले। ठीक है, ये वर्टेक्स हो गया और ये रे हो गई। अब जो देखिए ये वाला पॉइंट है प्रोटेक्टर का, इस पूरे प्रोटेक्टर को उठा के हम इस पॉइंट पे रखेंगे। ठीक है, ताकि जो ये वाली लाइन है ये इसके ऊपर आ जाए। उसके बाद हम जितने का एंगल चाहते हैं उतने का एंगल ड्रॉ कर लेंगे यहाँ से देख के। ठीक है, अभी आपको पता लग ही गया है कि छोटा एंगल मतलब जिसका कम मुंह खुला होगा और बड़ा एंगल इसका ज़्यादा मुंह खुला होगा। ठीक है, और 90 का ध्यान रखना कि 90 हमेशा सीधा होता है। क्लियर। अब किसी ने कहा कि 30 डिग्री एंगल बनाना है आपको। अब देखिए यहाँ पे दो तरह की लाइंस होती हैं, एक तो ऊपर वाला स्केल होता है और नीचे वाला स्केल होता है। इसको देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप कौन सा स्केल देखेंगे। 30 डिग्री देखिए, 90 मतलब 30 डिग्री मतलब 90 से छोटा, तो देखिए यहाँ पे 90 है तो 30 किस तरफ आ रहा है, छोटा बनना चाहिए एंगल। तो छोटा कब बनेगा, जब उन दोनों लाइंस के बीच में गैप कम होगा, तो गैप इस तरफ कम होगा, तो मतलब 30 हम ऊपर वाला देखेंगे। ये रहा 30, तो हम इसको यहाँ पे रख के यहाँ पे ऐसे डॉट लगा लेंगे, यहाँ पे डॉट लगा लिया। अब इस प्रोटेक्टर को हम हटा देंगे, यहाँ पे हमने डॉट लगा दिया, प्रोटेक्टर को हटा देंगे। फिर स्केल का यूज़ करके यहाँ से और इस पॉइंट को जोड़ती हुई एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, ये हमारा 30 डिग्री का एंगल बन जाएगा। ठीक है, इस तरह से हम कोई भी एंगल ड्रॉ कर सकते हैं। चलिए बताइएगा ए और बी क्या है। ए और बी रे है। एम और एन क्या है, लाइन सेगमेंट। ठीक है, आर एस क्या है, लाइन है एक। नंबर ऑफ लाइन सेगमेंट, इस फिगर में कितने लाइन सेगमेंट्स है, एक, one, two, three, four, four line segments हैं। ठीक है, ई में देखिए कितनी लाइन सेगमेंट्स है, वन टू थ्री। एफ में one two three four five six. Draw a line segment of length, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है इतनी लेंथ का, तो आपको स्केल लेना है, उस पर स्केल रखेंगे, उसके बाद थ्री सेंटीमीटर लंबी एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, लाइन सेगमेंट। ठीक है, उसका नाम दे देंगे ए बी।
नीचे लिख देंगे थ्री सेंटीमीटर। ऐसी फाइव सेंटीमीटर की ड्रॉ कर लेंगे, इस तरह से सिक्स पॉइंट टू सेंटीमीटर की भी ड्रॉ हो जाएगी। थर्ड देखिए अगला, identify and name the line segments and ray in the following figure. ठीक है, यहाँ पे बताना है कि लाइन सेगमेंट कौन सी है, रेज कौन से हैं। ठीक है, इसका चलो नाम दे देते हैं हम पी, इस वर्टेक्स का। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे रेज हैं ये सारी, पी क्यू, इसका भी नाम नहीं है, इसका नाम टी दे देते हैं हम। P T, P Q, P R, P R S, ये सभी रेज हैं। इस वाले फिगर में देखिए बी ए रे है, डी ई रे है, लेकिन बी सी लाइन सेगमेंट है और सी डी लाइन सेगमेंट है। आगे देखिए फोर्थ, राइट the name. अब यहाँ पे बताना है कि ये एक्यूट है, ऑब्ट्यूस है, क्या एंगल है। 90 से कम एक्यूट होते हैं सारे, 90 से ज़्यादा ऑब्ट्यूस होते हैं। 90 से ज़्यादा मतलब 91 से लेके 179 तक ऑब्ट्यूस होंगे, 1 डिग्री से लेके 89 डिग्री तक एक्यूट होंगे। ठीक है, तो ये हो गया एक्यूट हो गया एक्यूट, ये हो गया कंप्लीट एंगल, 180 कंप्लीट एंगल कहलाता है। ऑब्ट्यूस एंगल हो गया, एक्यूट, ऑब्ट्यूस, कंप्लीट एंगल, ठीक है, एक्यूट एंगल, और ये राइट एंगल 90 डिग्री कहलाता है। Use a protractor to draw these angles in your notebook. और ठीक है, प्रोट्रैक्टर की ही यूज से आपको ये एंगल्स अपनी नोटबुक में ड्रॉ करने हैं। कैसे ड्रॉ करेंगे, पहले एक रे ड्रॉ कर लेंगे आप छोटी सी ऐसे, उसके बाद प्रोट्रैक्टर का जो पॉइंट मैंने बताया था उसको यहाँ पे रखेंगे, ऐसे प्रोट्रैक्टर रखेंगे पूरा 80 डिग्री जहाँ पे बाहर वाला स्केल देखेंगे आप, बाहर वाला, ठीक है, बाहर वाला स्केल देखेंगे 80 डिग्री जहाँ पे आएगा इधर वहाँ डॉट लगा लेंगे, उसका प्रोट्रैक्टर हटा के स्केल से लाइन ड्रॉ कर देंगे। ठीक है, स्केल से लाइन ड्रॉ कर देंगे इस डॉट से जाती हुई। अब देखिए प्रोट्रैक्टर की हेल्प से आपको इनको मेजर करना है कितने डिग्री के एंगल्स हैं। तो यहाँ पे आप प्रोट्रैक्टर का पॉइंट रखेंगे ऐसे, प्रोट्रैक्टर आ गया ऐसे, तो आप देखेंगे ऊपर वाला स्केल इस तरफ से कितने पे लाइन जा रही है तो वो उतना डिग्री का ये एंगल हो जाएगा। चलिए सर्कल देख लीजिए। A circle is a simple closed curve. ठीक है, सर्कल क्या है, पूरी तरह से क्लोज्ड कर्व्ड होता है। Consisting of all points that are fixed distance from the fixed point inside it. अब सर्कल के बीच में एक फिक्स पॉइंट होता है, उससे सर्कल पे कहीं पे भी आप दूरी नापेंगे तो आपको बराबर मिलेगी। ठीक है, सारा डिस्टेंस आपको बराबर मिलेगा।
सर्कल के जो बीच वाला पॉइंट है उससे सर्कल की सरकमफ्रेंस तक की दूरी रेडियस कहलाती है, ठीक है। और जितने भी रेडियाई होते हैं सर्कल के सब बराबर होते हैं एक सर्कल के लिए। अब देखिए सर्कल्स के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। एक सर्कल में सरकमफ्रेंस होता है। सरकमफ्रेंस क्या होता है? देखिए मैंने सर्कल ड्रॉ किया एक। सरकमफ्रेंस क्या होता है? ये जो बाहर वाली बाउंड्री है इसको सरकमफ्रेंस कहा जाता है, ठीक है। जो बाहर बाहर की जो बाउंड्री होती है सर्कल की, इसको सरकमफ्रेंस कहा जाता है। रेडियस, रेडियस क्या होता है? सर्कल का जो बीच का पॉइंट होता है उससे सरकमफ्रेंस की दूरी कितनी है, इसको रेडियस कहलाते हैं, ठीक है। इसको अगर मेजर कर लेंगे हम तो पता लग जाएगा कि सर्कल का रेडियस कितना है। डायमीटर, डायमीटर क्या होता है? ये तो हो गया रेडियस, ठीक है। डायमीटर होता है देखो इस तरह से, ये डायमीटर कहलाएगा। ये क्या होता है? रेडियस का डबल होता है। अगर रेडियस टू सेंटीमीटर है तो डायमीटर क्या हो जाएगा? फोर सेंटीमीटर, क्योंकि इसका अगर हाफ करेंगे तो देखिए ये भी रेडियस बन रहा है और ये भी रेडियस बन रहा है, ये भी रेडियस ही था, तो डायमीटर रेडियस का डबल होता है। कॉर्ड, कॉर्ड क्या होता है? Distance between two point of the circumference to another of the circle if may or may not pass through the centre, for example N S. देखिए कॉर्ड क्या होती है? एक ऐसी लाइन सेगमेंट होती है जो कि सर्कल के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाती है। ये सर्कल है पूरा, इसका एक पॉइंट ले लिया हमने यहाँ पर, इसका एक पॉइंट ले लिया हमने यहाँ पर, एक पॉइंट ले लिया हमने यहाँ पर, तो ये कहलाएगी कॉर्ड। एक पॉइंट चलो मैंने यहाँ ले लिया, एक पॉइंट मैंने यहाँ ले लिया, मैं इसको ज्वाइन कर दूंगा तो ये कॉर्ड कहलाएगी। अब कॉर्ड क्यों है? सर्कल के सेंटर से भी होके जा सकती है, ठीक है। Concentric circles, circle within the same center with the same center and different radii are called concentric circles. Concentric circles क्या होते हैं? ऐसे सर्कल्स जिनका सेंटर तो सेम रहेगा, ठीक है, सेंटर तो सेम रहेगा लेकिन ऐसे सर्कल जिनका सेंटर तो यही रहता है लेकिन उसका वो चेंज हो जाता है रेडियस, ठीक है, वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल कहलाते हैं। Arc, the part of a circumference of a circle is called an arc. It is named by 3 points, for example NPS. चलिए अब आर्क देखते हैं, आर्क क्या होती है। आर्क क्या होती है, सर्कल का पार्ट होता है, ठीक है। चलिए मैं बात करता, चलिए मैं बात कर रहा हूँ, एक पॉइंट दे दिया मैंने इसको एन, इस पॉइंट को पी और ये वाला एस, ठीक है। मैंने बोला आर्क एन पी एस, तो मतलब मैं इस हिस्से की बात कर रहा हूँ बस, ठीक है। मैं कहता आर्क एन एस पी, तो मतलब मैं इस वाले हिस्से की बात करता। क्लियर हुआ डिफरेंस? सेमी सर्कल किसे कहा जाता है? सेमी सर्कल होता है हाफ सर्कल, इस तरह से, ठीक है, ये सेमी सर्कल है। Interior and exterior of a circle, किसी भी सर्कल का इंटीरियर क्या होता है, उसके अंदर का हिस्सा, और एक्सटीरियर क्या होता है, उसके बाहर का हिस्सा, ठीक है। Drawing a circle of a given radius. अब देखिए किसी भी गिवन रेडियस का सर्कल कैसे ड्रॉ करते हैं, कैसे हम ड्रॉ करेंगे। हमसे कहा गया कि 3 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ करो, रेडियस 3 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ करो। हम क्या करेंगे, कंपास लेंगे, उसमें पेंसिल लगाएँगे और कंपास की एक नीडल रखेंगे 0 पे स्केल के और पेंसिल रखेंगे 3 सेंटीमीटर जितना खोल लेंगे उसको, ठीक है। उसके बाद नीडल यहाँ रख के पेंसिल से ऐसे सर्कल ड्रॉ कर लेंगे, उसको घुमा के गोल गोल, तो वो 3 सेंटीमीटर का सर्कल बन जाएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन देखिए क्या है, find the diameter of a circle whose radius is 4.5 centimetre. अब हमें किसी सर्कल की रेडियस पता है, डायमीटर निकालना है। हमें को पता है कि डायमीटर क्या होता है, 2 मल्टीप्लाई बाय रेडियस, रेडियस का डबल होता है। तो रेडियस हमें पता है, डायमीटर निकालना है, तो रेडियस को 2 से मल्टीप्लाई कर दो, डायमीटर निकल जाएगा। और अगर डायमीटर दे रखा हो, रेडियस निकालना हो, तो डायमीटर को 2 से डिवाइड कर दो, रेडियस निकल जाएगा, ठीक है।
How many diameters can you draw in one given circle? एक सर्कल में आप कितने डायमीटर ड्रॉ कर सकते हैं? देखिए ये सर्कल है, सेंटर ये रहा, कितने डायमीटर ड्रॉ कर सकते हैं? बहुत सारे, ये सभी डायमीटर्स हैं। ठीक है, तो क्या आएगा? इनफाइनाइट, बहुत सारे। How many radii can draw in one given circle? एक सर्कल में कितने रेडियस ड्रॉ कर सकते हैं आप? वो भी बहुत सारे ड्रॉ कर सकते हैं, ये भी इनफाइनाइट हो गया। Define chord and diameter of a circle. Chord और डायमीटर की डेफिनेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी। कॉर्ड क्या होता है? The distance between two point of a circumference to another point of a circumference. ठीक है, diameter the distance from a point of a circumference passing through the centre. ठीक है, ये हो गया diameter. Write the relationship between radius and the diameter. Radius और डायमीटर के बीच में क्या रिलेशनशिप है कि diameter equal to two multiply by radius. ठीक है, with the help of compass construct a circle whose radius is. Compass की हेल्प से आपको सर्कल ड्रॉ करने हैं इतने इतने सेंटीमीटर के रेडियस के साथ। ठीक है, अब देखिए इनका आपको रेडियस फाइंड आउट करना है, डायमीटर बता रखा है। अभी हमने फॉर्मूला देखा, डायमीटर का क्या फॉर्मूला होता है, टू मल्टीप्लाई बाय रेडियस। तो रेडियस का क्या फॉर्मूला है, डायमीटर डिवाइड बाय टू। इसको हम टू से डिवाइड कर देंगे तो डायमीटर आ जाएगा, उस रेडियस आ जाएगा। कंप्लीट the table. अब देख किसी सर्कल का अगर रेडियस फोर है, डायमीटर कितना हो जाएगा उसका एट, डबल। रेडियस सिक्स है, डायमीटर ट्वेल्व हो जाएगा। डायमीटर एटीन है तो रेडियस कितना नाइन हो जाएगा। रेडियस सेवन पॉइंट फाइव है तो डायमीटर फिफ्टीन हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही डायमीटर अगर सेवनटीन पॉइंट फोर है तो इसका हाफ कर देंगे। क्लियर, कितना हो जाएगा इसका? ठीक है, अब देखिए आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है फोर सेंटीमीटर रेडियस का और उसके ऊपर रेडियस ड्रॉ करने हैं नाइन, एक डायमीटर ड्रॉ करना है, एक आर्क ड्रॉ करना है, एक कॉर्ड, सरकमफ्रेंस बताना है कौन सा और सेंटर बताना है कौन सा है। ठीक है, मार्क करना है उसके ऊपर। नाइन नहीं होगा, ठीक है, ये रेडियस ही होगा। Fill in the blank. Circumference is a distance around the circle. Circumference क्या होता है? सर्कल के चारों तरफ का distance. Diameter is also a diameter is also a chord.
Line joining two points on the circumference is called a chord. Any part of a circle is called an circle का किसी भी पार्ट को हम क्या कहते हैं? आर्क कह देते हैं उसको, हम आर्क भी कह सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Triangles क्या होते हैं अब उससे पहले देखते हैं collinear and non collinear points क्या होते हैं। Points which lie on the same straight line are called collinear points. अब देखिए ऐसे मैं तीन पॉइंट मार्क करें, एक, वन, टू, थ्री। अब देखिए ये पॉइंट कैसे हैं, तीनों एक ही स्ट्रेट लाइन पे हैं, तो ये हो गए कोलिनियर पॉइंट्स। अब मैं तीन कोई भी ऐसे पॉइंट्स मार्क कर दूं जो एक लाइन पे ना पड़ रहे हों, एक इधर पड़ रहा है, एक इधर पड़ रहा है, एक इधर पड़ रहा है, तो ये नॉन कोलिनियर पॉइंट्स हो गए क्योंकि ये एक लाइन पे नहीं है सभी। ठीक है, अब देखिए ट्रायंगल क्या है। Triangle is a figure formed by joining three non collinear point. जब हम किसी भी थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट को ज्वाइन करते हैं तो जो फिगर बनती है क्लोज, उसे ट्रायंगल कहते हैं। जैसे कि ट्रायंगल पी क्यू आर। अब देखिए ट्रायंगल के थ्री वर्टिसेस होते हैं, एक पी हो गया, क्यू हो गया, आर हो गया। ठीक है, थ्री साइड्स होती हैं, P Q, Q R, P R. Three angles होते हैं, angle P, angle Q, angle R, या फिर कह सकते हैं हम angle P Q R, angle Q R P, angle R P Q. ठीक है, अब देखिए triangles को भी अलग-अलग पार्ट्स में बांटा गया है। Acute angle triangle, acute angle triangle कौन सा होता है? ऐसा ट्रायंगल जिसके तीनों एंगल 90 डिग्री से कम हो। ठीक है, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, अगर किसी भी ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा हो और 180 से कम हो तो ऑब्ट्यूज एंगल कहलाता है। राइट एंगल ट्रायंगल, अगर किसी भी ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री का हो तो राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। अब देखिए classification triangle on the basis of sides, sides के हिसाब से इनका क्लासिफिकेशन। इक्विलेटरल ट्रायंगल, ऐसा ट्रायंगल होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल जिसकी सारी साइड्स बराबर होती हैं, ये वाली साइड, ये वाली साइड सब बराबर होती हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल, ऐसा ट्रायंगल इसकी दो साइड बराबर हो। ठीक है, स्केलिन ट्राइंगल जिसकी कोई भी दो साइड बराबर ना हो। Clear? Next is properties of triangle. अब एक ट्राइंगल की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं देख लीजिए। एंगल सम प्रॉपर्टी मतलब कि ट्राइंगल के जितने भी एंगल्स होते हैं, तीनों एंगल जो होते हैं, अगर उनको हम ऐड करेंगे तो 180 डिग्री आता है। ठीक है। Second property, the sum of measure of two sides of a triangle is always greater than the third side. कि अगर ट्राइंगल के किसी भी दो साइड को ऐड कर देंगे तो तीसरी साइड से हमेशा बड़ी मिलेगी आपको। ठीक है, ट्राइंगल के किसी भी दो साइड्स को हम ऐड कर दें तो तीसरी साइड से हमेशा बड़ी मिलेगी। क्लियर? एक ट्राइंगल में देखिए एक से ज़्यादा राइट एंगल नहीं हो सकते, एक से ज़्यादा ऑब्ट्यूस एंगल नहीं हो सकता। ठीक है, अब इक्विलेटरल ट्राइंगल में minimum one angle in a triangle has to be more than 60 degree except in equilateral triangle. ठीक है, इक्विलेटरल ट्राइंगल छोड़ के बाकी सभी ट्राइंगल्स में एक एंगल 60 डिग्री से ज़्यादा होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हम्म, आगे देखते हैं, चलिए एक्सरसाइज 13.3, tick the angles and cross out the other figure. ठीक है, इसमें जो जो ट्राइंगल है उसको टिक करना है और जो ट्राइंगल नहीं है, जो ट्राइंगल नहीं है उसको अलग कर देना, क्रॉस कर देना। ये ट्राइंगल है, नहीं है, ये ट्राइंगल है, नहीं है, ये ट्राइंगल है, ये भी ट्राइंगल है। How many triangles are there in each figure, write their names in your notebook. चलिए यहाँ पे आपको बताना है कि कितने triangles हैं यहाँ पे। ठीक है, चलिए काउंट कर लीजिए यहाँ पे कितने triangles हैं।
इस तरह से फिगर है, आप काउंट कर सकते हैं। One two three four five, ठीक है, बहुत सारे ट्रायंगल बनेंगे इसमें, आप काउंट कर लीजिए इसको इन सब फिगर्स में। Right scalene triangle, equilateral triangle और आइसोसेलियस ट्रायंगल। आपको बताना है कि इसमें से कौन से स्केलिन ट्रायंगल हैं, कौन से इक्विलेटरल ट्रायंगल हैं, कौन से आइसोसेलियस ट्रायंगल हैं। स्केलिन कौन से होते हैं, इसकी कोई भी साइड बराबर नहीं होती, कोई भी दो साइड बराबर नहीं होती। इक्विलेटरल जिसकी सारी साइड बराबर होंगी, आइसोसेलियस जिसकी दो साइड बराबर होंगी। अब देखिए यहाँ पे सारी साइड बराबर है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसकी दो साइड बराबर है, ये आइसोसेलियस है, इसकी कोई भी साइड बराबर नहीं है, तो ये स्केलिन ट्रायंगल है। ठीक है, ऐसी डी वाले में आप देख सकते हैं सामने के एंगल बराबर है तो साइड बराबर होगी, तो ये हो गया आइसोसेलियस, ये हो गया, अ, स्केलिन, ठीक है, ये हो गया इक्विलेटरल। यहाँ बताना है कि ये एक्यूट एंगल है, ऑब्ट्यूस एंगल है या राइट एंगल है। देखिए यहाँ पे एक एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा है, ऑब्ट्यूस एंगल हो गया, ये राइट एंगल हो गया क्योंकि एक एंगल 90 डिग्री है, ये भी ऑब्ट्यूस हो गया क्योंकि एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा है। Find the following the measure of the angles of an isosceles triangle. किसी भी आइसोसेलेस ट्रायंगल का अगर मेजर करेंगे तो कितना आएगा, 180 आएगा। If you can draw a triangle with side 3 6 3 4, क्या आप इन साइड्स को यूज करके ट्रायंगल बना सकते हैं? ठीक है, कैसा ट्रायंगल बनाना है, इसकी एक साइड 6 सेंटीमीटर हो, एक साइड 3 सेंटीमीटर हो, एक साइड 4 सेंटीमीटर हो। ट्राई करिएगा अगर बन पाए तो। The measure of angles of a scalene triangle, scalene जो ट्रायंगल होता है उसके एंगल्स को अगर हम सभी को मेजर करेंगे तो क्या आएगा, 180 आएगा। इक्विलेटरल वाले ट्रायंगल में मेजर करेंगे तो उसमें भी 180 आएगा, इसमें भी 180 आएगा, इसमें भी 180 आएगा। अब देखिए क्वाड्रिलेटरल्स क्या होते हैं। A quadrilateral is a closed figure made by four line segment. Quadrilateral क्या होती है, एक ऐसी क्लोज फिगर होती है, ऐसी बंद फिगर होती है जिसकी चार साइड्स होती हैं या चार लाइन से बना होता है वो। ठीक है, उसकी चार साइड होती हैं, चार कोने होते हैं, फोर एंगल्स होते हैं, फोर टू डायगोनल्स होती हैं उसमें। डायगोनल्स इन लाइंस को कहते हैं, तिरछी लाइंस को। ठीक है, A quadrilateral is named by its vertices written in order. इस भी क्वाड्रिलेटरल का नाम कैसे दिया जाता है, उसके वर्टिसेस को नेम ज्वाइन करके। The line segment joining the opposite vertices are called diagonals. चलिए मैं दिखाता हूँ फिगर में।
देखिए क्या बताया क्वाड्रिलेटरल क्या है, एक ऐसी बंद क्लोज फिगर जिसकी फोर साइड्स हो। देखिए ऐसी है फोर साइड्स और क्लोज फिगर है, इसका नाम क्या है, पी क्यू आर एस। ठीक है, डायगोनल्स क्या करती हैं कि अपोजिट कोनों को ज्वाइन करती हैं। पी करेगी आर से ज्वाइन, क्यू करेगी एस से ज्वाइन, तो ये डायगोनल्स कहलाती हैं। ठीक है, इसमें साइड कौन कौन सी है, P Q, Q R, R S, S P. Vertices कौन कौन से इसमें कौन है, P Q R S. Angle कौन कौन से हैं, angle S P Q, angle P Q R, angle Q R S, angle R S P. ठीक है, डायगोनल कौन कौन से हैं, पी आर और क्यू एस, ये डायगोनल्स हो गए, सेम इसमें है। ठीक है, रेक्टेंगल भी एक तरह का क्वाड्रिलेटरल ही होता है। ठीक है, जिसके सारे कोने 90 डिग्री एंगल के होते हैं और अपोजिट साइड्स इक्वल होती है। ये वाली साइड इसके इक्वल होती है, ये वाली साइड इसके इक्वल होती है। स्क्वायर भी ऐसा ही होता है, लेकिन स्क्वायर में क्या होता है, सभी एंगल्स भी बराबर होते हैं, सभी साइड्स भी बराबर होती हैं और डायगोनल्स भी इसके इक्वल होते हैं। पेंटागन, पेंटागन क्या होता है, एक ऐसा क्लोज फिगर जिसकी फाइव साइड्स हो, one two three four five, one two three four five. और किसी अगर क्लोज फिगर की फोर साइड्स होती हैं तो उसे क्वाड्रिलेटरल कहते हैं, फाइव साइड्स होती है तो पेंटागन कहते हैं, सिक्स साइड होती है तो उसे हेक्सागन कहते हैं। ठीक है, tick the quadrilateral and cross out the other. इसमें जो क्वाड्रिलेटरल है उसको टिक करना है, मतलब इसकी चार साइड्स हैं। ठीक है, ये क्वाड्रिलेटरल है, क्लियर, ये क्वाड्रिलेटरल नहीं है, ये भी क्वाड्रिलेटरल है, ये क्वाड्रिलेटरल नहीं है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये भी क्वाड्रिलेटरल, इसकी चार साइड्स हैं, ये भी क्वाड्रिलेटरल है। Each angle of the given quadrilateral is a right angle. Pick the rectangle and square. अब बताना है इसमें रेक्टेंगल कौन सा है, स्क्वायर कौन सा है। तो बड़ा इजी है, रेक्टेंगल की अपोजिट साइड इक्वल होती है और स्क्वायर की चारों साइड इक्वल होती है। तो ये हो गया स्क्वायर, ये हो गया रेक्टेंगल। ठीक है, ये हो गया स्क्वायर, ये हो गया रेक्टेंगल।
All the angles in the figure 90 degree, name of the rectangles and count them. अब देखिए यहाँ पे सारे एंगल 90 डिग्री के हैं, आपको बताना है कि यहाँ पे कितने रेक्टेंगल हैं, ठीक है, उनके नाम लिखने हैं और कितने हैं। एक रेक्टेंगल ये रहा, एक ये रहा, 3 4 5 6, एक पूरा वाला हो गया 7, ठीक है, 1 2 3 4 5 6, एक ये वाला हो गया 7 और एक ये 8 हो गया, ठीक है। The diagonals of a rectangle are dash in length. कैसी होती है डायगोनल रेक्टेंगल की? इक्वल होती है। All angles of a square are equal, या राइट एंगल भी कह सकते हैं, ठीक है, आर राइट एंगल या 90 डिग्री भी कहा जा सकता है। Every rectangle is a quadrilateral, सभी रेक्टेंगल क्वाड्रिलेटरल हैं। In a rectangle opposite sides are equal, equal होती हैं और पैरेलल होती हैं, वो कभी मीट नहीं करती, ठीक है। यहाँ पे हमारा लेसन कंप्लीट हो गया, इसको रिवाइज करिएगा बुक में और नोटबुक में देखिए आपको क्या-क्या करना है। एक्सरसाइज 13.2 का आपको करना है, क्वेश्चन नंबर 2 का ए और बी पार्ट, क्वेश्चन नंबर 3 का ए और बी पार्ट, ठीक है। ये आपको ड्रॉ करना है, ये बुक में सॉल्व, कॉपी में सॉल्व करना है, ठीक है। अब एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 5 आप करेंगे, ठीक है, अपनी नोटबुक में ड्रॉ करना है आपको प्रोट्रैक्टर की हेल्प से, आपके पास होना चाहिए प्रोट्रैक्टर। क्लियर? आगे समझ में सारा क्या काम करना है, बुक वर्क कंप्लीट कर लेना, ठीक है। हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.